रहे हैं कन्हैया कुमार, अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल ज़िंदा हैं, उनको लेके आप भारत जोड़ने की बातें करोगे तो आपको क्या लगता है जम्मू कश्मीर के लोग बेवकूफ़ हैं? देश विरोधी लोगों के जूतों का हार गले में डाल के लखनपुर से पार। एंटी नेशनल बंदे एक भारत जोड़ो की बात करते तो लखनपुर एंटर कर जाता है। तो कम से कम यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को चीज़ें सोचनी है। मैं चैलेंज करता हूँ उनको, चंद्रभागा रीजन में आए, घुस के दिखाएँ। फारूक को सुन कौन रहा है भाई? महबूब मुफ्ती को सुन कौन रहा है? जो झंडा जलाने की बातें करेंगे, झंडे को कंधा देने वाला कोई नहीं होगा, उन लोगों को सुन कौन रहा है? मुझे पहले ये चीज़ बताएँ आप।
Bharat Jodo यात्रा या भारत विरोधी यात्रा, आपने कैप्शन तो पढ़ ही लिया होगा। तो चलिए इस पे नजर डालते हैं। मैं shubham kotwal, आज मेरे साथ है मनोज पादा जी, जो कि अंतर्राष्ट्रीय हिंदू महासभा के युवा अध्यक्ष हैं। सबसे पहले आपका स्वागत है
बहुत बहुत धन्यवाद आपका शुभम जी।
मनोज जी। कैप्शन जनता ने पढ़ लिया, आप तो भारत जोड़ो यात्रा के समर्थन में जा रहे थे, ऐसा क्या हुआ कि आपको नाराजगी हो गई?
नहीं, आप गलत कह रहे हैं, मैं समर्थन में नहीं जा रहा था। देखिए मेरी बात सुनिए, डेमोक्रेसी में हर किसी का हक है, किसी भी प्रकार की यात्रा कोई कर सकता है, वो बीजेपी के लोग हों, कांग्रेस के लोग हों, किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लोग हों। लेकिन ये भारत जोड़ो यात्रा नहीं, ये भारत विरोधी यात्रा है। मैं इसको विरोधी मानता हूँ क्योंकि ये उन लोगों के साथ भारत को जोड़ने की बात की जा रही है जिन लोगों ने दिल्ली में जो है भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस प्रकार की नारेबाजी की। अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं। तो मुझे बताओ कि ये लोग क्या भारत को जोड़ सकते हैं? और इनका क्या भरोसा, ये जाके श्रीनगर में जो है हुर्रियत वालों को भी साथ रख के उनके साथ भी भारत जोड़ने की बातें करेंगे ये लोग। तो ये मेरी नज़र में ये भारत विरोधी यात्रा है। और यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को चाहिए था कि जो ये एंटी नेशनल लोग हैं इनको लखनपुर के यहाँ एंटर नहीं होने देना चाहिए था, इनको लखनपुर के पार कर देना चाहिए था। जो बाकी राहुल गांधी जी हैं उनका मोस्ट वेलकम है, मेहमान के
नहीं, मैं आपको इधर रोकना चाहूँगा। आपने बोला राहुल गांधी जाए, उनको जाने दिया जाए। एक बात मेरी आप आ, मैं आपसे समझना चाहूँगा, आपने बोला अफज, अफजल के कातिल के ऊपर जिन्होंने नारे दिए, अफजल गुरु के समर्थन में जिन्होंने नारे दिए, कन्हैया की आप बात कर रहे हैं। अगर कन्हैया आए हैं तो लखनपुर में क्यों नहीं रोका गया अगर वो एंटी नेशनल ही थे?
नहीं, देखिए ये तो एडमिनिस्ट्रेशन को होना चाहिए। यहाँ पे तो एंटी नेशनल जो एक्टिविटी करता है उस पर तो पैसे लगा देते हैं आप लोग। यहाँ यहाँ के नौजवानों पे पैसे लग जाता है अगर वो कोई एंटी नेशनल एक्टिविटी में आए तो वो तो अच्छी बात है, पैसे लगना भी चाहिए जो एंटी नेशनल लोग हैं। लेकिन एंटी नेशनल बंदा एक भारत जोड़ो की बात करता तो लखनपुर एंटर कर जाता है। तो कम से कम यहाँ की एडमिनिस्ट्रेशन को चीज़ें सोचनी है। मैं चैलेंज करता हूँ उनको, चंद्रभागा रीजन में आए, घुस के दिखाएं। हमारे रीजन में आओ ना एक बार, वहाँ पे ज़रा इस तरह की नारेबाजी करो, भारत तेरे टुकड़े होंगे, इस तरह की कोई बात करो, हम दिखाएंगे क्या होता है। तो कम से कम ये जम्मू कश्मीर के लोगों का काम है, जम्मू के जो यहाँ पे संगठन है, बजरंग दल है और भी कितने संगठन, उनका काम था कि इन लोगों का अपोज करना। ये लोग हमारे जम्मू कश्मीर मंदिरों के शहर में घुस कैसे रहे हैं, जो एंटी नेशनल नारेबाजी जो दिल्ली के अंदर करते हैं और उनको आने दिया जाता है और वो भारत जोड़ो की बात करते हैं, ये भारत विरोधी यात्रा है। तो मैं तो ये क्लियर कहूँगा कि इन लोगों के खिलाफ जो है कार्रवाई होनी चाहिए और इन लोगों का जम्मू कश्मीर में कोई काम नहीं। जम्मू कश्मीर के लोग जो हैं देशभक्त लोग हैं, राष्ट्रभक्त लोग हैं, इन्होंने नाइन्टीज़ की मिलिटेंसी को देखा है, इन्होंने आतंकवाद को झेला है, ये इस तरह के लोगों को बिल्कुल भी यहाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे।
आपने कहा कि ये लोग, लेकिन हमने राहुल गांधी की रैली में देखा एनसी से फारूक अब्दुल्ला साहब भी थे। फारूक अब्दुल्ला जो कहते हैं पाकिस्तान के साथ डायलॉग होना चाहिए, और भी जम्मू कश्मीर के लोग थे जो पाकिस्तान के साथ डायलॉग के ऊपर कहते हैं।
अरे आप पाकिस्तान के साथ डायलॉग करते रहो, हमारे लोगों को मारते रहेंगे। बॉर्डर पे वो मिलिटेंसी भेजते रजौरी में जो डांगरी में हुआ, क्या हुआ वहाँ? आप जाओ पाकिस्तान से बातचीत करो, कब तक बातचीत करोगे भाई? उनसे बातचीत करने का कोई फ़ायदा नहीं, ये खाली वहाँ के वोट बैंक को खुश करने के लिए इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं। यहाँ पे माहौल बना रहे इसीलिए इस तरह के स्टेटमेंट देते हैं। इन स्टेटमेंटों को सुनता कौन है आज? फारूक को सुन कौन रहा है भाई? महबूब मुफ्ती को सुन कौन रहा है? जो झंडा जलाने की बातें करेंगे, झंडे को कंधा देने वाला कोई नहीं होगा, उन लोगों को सुन कौन रहा है? मुझे पहले ये चीज़ बताएं आप।
आज भी, आज भी पीडीपी ने ही समर्थन किया, आज भी पीडीपी ने कुंजवानी।
मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला था कि खूब जमेगा रंग जब कश्मीर में महबूबा मुफ्ती और कठुआ में लाल सिंह होंगे राहुल गांधी के संग। चलो इसी बहाने पता तो लगा कौन है किसके संग, वरना डोगरों की लड़ाई जो है अपनी कुर्सी की जंग के लिए लोग लड़ रहे हैं, डोगरों का सहारा लेकर।
लाल सिंह जी को तो चढ़ने नहीं दिया,
चढ़ने नहीं दिया। वहाँ भी कश्मीर को खुश किया, कश्मीर की पॉलिटिकल पार्टियों को खुश किया। उनका माइंड सेट क्लियर है ना राहुल गांधी जी का, उन्होंने क्लियर किया कि मैं वापस आ रहा हूँ घर अपने। तो कश्मीर की बात कर रहे हैं, जम्मू की तो बात ही नहीं कर रहे। वहाँ के लीडरों को वहाँ स्टेज पे चढ़ने नहीं दिया। और मैं लाल सिंह जी पे कहना चाहता हूँ कि इतने दिग्गज लीडर आप जम्मू कश्मीर के हैं, लोग आपको मानते हैं और पावरफुल लीडर आप रह चुके हैं, कहाँ जाके आप कहाँ, क्या नाक डोगरों की कटवा रहे हैं भाई? वहाँ जाके और आपको उन्होंने स्टेज पे भी आने नहीं दिया। तो मैं नहीं मानता कि ये लोग, इनका माइंड सेट है भाई, ये एंटी नेशनल लोग हैं, इन्होंने, इनके ख़ानदान ने भी हमेशा देश को तोड़ने का ही काम किया है। तो आज ये भारत जोड़ो किस प्रकार जोड़ रहे हैं? कन्हैया कुमार, अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, उनको लेके आप भारत जोड़ने की बातें करोगे तो आपको क्या लगता है जम्मू कश्मीर के लोग बेवकूफ़ हैं?
मैं मनोज जी, मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ, राहुल अगर अकेले आते हैं, राहुल जी अकेले अगर आते हैं, कन्हैया को नहीं लाते, तो आप चंद्रभागा में उनका स्वागत करेंगे?
मेरी बात सुनिए, राहुल गांधी जी के अलावा और कितने लोग आए हैं? उनको तो मैंने नहीं कहा, मैंने कन्हैया कुमार को क्यों कहा? वो तो आप भी जानते हैं कन्हैया कुमार ने जेएनयू में क्या किया, उसको कैसे एंट्री दे रहे हो भाई? बाकी लोग आए, डेमोक्रेसी में हक है ना। आप भी यहाँ से एक जम्मू कश्मीर से यात्रा निकालो कि मैं कन्याकुमारी जाऊंगा कश्मीर से, आप यहाँ से कश्मीर से शुरू कीजिए कन्याकुमारी के लिए, आपके साथ भी लोग जुड़ेंगे। लेकिन अब ऐसे लोगों को साथ लेके जाओगे जो झंडा जलाने की बात करेंगे, देश को तोड़ने की बात करेंगे, एक टेररिस्ट को बोल रहे हैं कि अफजल हम शर्मिंदा हैं, तेरे कातिल जिंदा हैं, इस तरह की बातें करेंगे और उनका समर्थन करेंगे। और आपको लगता है जम्मू कश्मीर के लोग आपका समर्थन करेंगे? कितने लोग हैं रैली में लोकल, मुझे बता दीजिए। कांग्रेस पार्टी के गिने चुने पदाधिकारी जो उन्होंने डेजिग्नेशनों पे बैठे हुए लोग हैं वो हैं, उसके अलावा मुझे दिखाओ ना, कोई छत्तीसगढ़ से है, कोई गुजरात से है, कोई कहाँ से, बाहर से लोग उठा के लाए इन्होंने और उनको लाया जो देश तोड़ने की बातें करेंगे और बोलेंगे जी काफ़ी लोग हमारे साथ जुड़ रहे हैं, यहाँ के कोई नहीं जुड़ रहे, बेवकूफ़ी है। मैं चैलेंज करता हूँ इन लोगों को कि चंद्रभागा रीजन में आओ। चंद्रभागा रीजन कोई छोटा रीजन नहीं है। चंद्रभागा रीजन में रामबन डिस्ट्रिक्ट है, किश्तवाड़ डिस्ट्रिक्ट है, डोडा डिस्ट्रिक्ट है, भलेंस है, ठाटरी है, प्रेमनगर है। आओ ना एक बारी, मैं चैलेंज करता हूँ, वहाँ घुसने नहीं देते एंटी नेशन लोगों को। पिछली बार भी जो डांगरी में हुआ, रजौरी के अंदर जो हुआ, निहत्थे नरसंहार जो है हिंदुओं पे किया गया, निहत्थे हिंदुओं पे जो है गोलियां बरसाई गई, I card check करके उनको मारा गया। लेकिन हमें हमेशा जम्मू के लोगों से उम्मीद रहती है, क्योंकि जम्मू को हम बड़ा भाई मानते हैं। किश्तवाड़ की भी उम्मीद जम्मू पे रहती है, डोडा की भी, रामबन की, ये हमारा बड़ा भाई है। सेक्रेटरीट यहाँ, डायरेक्टर यहाँ, बड़े बड़े ऑफिसर्स यहाँ, प्रेस क्लब यहाँ, मीडिया यहाँ, हर चीज़ यहाँ पे है। लेकिन उन्होंने कॉल नहीं दी बंद की।
तो कहीं ना कहीं बड़े भाई ने इस बार जो है चिनाब रीजन के लोगों को भी चोट पहुंचाई है। हमें इस चीज़ से चोट लगी है कि हर जगह हड़ताल हुई डांगरी को लेकर, लेकिन जम्मू के लोगों ने यहाँ पे बंद नहीं किया। हम इस चीज़ से काफ़ी दुखी हैं। अब हम अपनी लड़ाई खुद लड़ेंगे। मैं इनको चैलेंज करता हूँ कि घुस के दिखाएं और एंटी नेशन लोगों को हम घुसने ही नहीं देंगे भैया, सीधी क्लियर बात है।
मैं आपसे एक चीज़ जानना चाहता हूँ कि यहाँ पे जो जम्मू कश्मीर के लोगों ने एक भरोसा दिलाया था, बीजेपी को सरकार में लाया था इतने सारे वोटों के साथ, भारतीय जनता पार्टी शांत बैठी।
आपको पता है शुभम जी, आप मेरे पहले भी काफ़ी इंटरव्यू कर चुके हैं, आप मेरे को ग्राउंड पे भी काम करते देख चुके हैं। जम्मू कश्मीर के लोग स्टेट बीजेपी से फेडअप हो चुके हैं। सात साल में इस बीजेपी ने कोई रिजल्ट लोगों को नहीं दिया। मैं क्लियर कट बंदा हूँ।
मोदी जी से नाराज नहीं है पर
मोदी जी से नाराज़ नहीं हम, सेंट्रल गवर्नमेंट से हम नाराज़ नहीं हैं। सेंट्रल गवर्नमेंट तक बात ही नहीं पहुंच रही। होम मिनिस्टर जम्मू कश्मीर में आते हैं, उनको मिलने नहीं दिया जाता ग्राउंड के लोगों के साथ। ऊपर से ही गवर्नर साहब उनको बता देते नहीं सब ओके चल रहा है, बीजेपी के चार लीडर जाके वहाँ उनको समझाते थे सब सर ओके है, ये है वो है, तो आप चले जाइए वापस। वो चले गए जी यहाँ से, उन्होंने रिपोर्ट ले ली कि यहाँ पे ओके चल रहा है। फिजिकल एजुकेशन टीचर्स के साथ मिलते हैं, आप कश्मीरी पंडितों के साथ मिलते, जो लोग धरने पे हैं, मैं ज़्यादा नहीं बोलता, दो दो लोगों का डेलीगेशन आप भेज देते, वो लोग मिलते और वो उनको बताते, मुझे लगता उनको खुशी होती कि होम मिनिस्टर साहब ने हमें आश्वासन दिया है। तो ये लोग तो आश्वासन पे इनको कराए जा रहे हैं, फेडअप हो चुके हैं जम्मू कश्मीर के लोग भाजपा से भी, क्योंकि सात साल में भाजपा ने कोई रिजल्ट अभी तक जम्मू कश्मीर के लोगों को उस हिसाब से नहीं दिया। हमारे बुजुर्ग चले गए, हवन करते थे कि कब बीजेपी जम्मू कश्मीर में आएगी, मर गए वो लोग। लेकिन आज अगर वो लोग हमें देखेंगे ना कि आज इनकी हुकूमत में भी लोग रो रहे हैं। मैं सेंट्रल गवर्नमेंट की बात नहीं करूंगा, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट कहीं ना कहीं पे बिल्कुल लोग इनसे फेडअप हो चुके हैं। ग्राउंड पे इनका काम बिल्कुल जीरो है। भैया कन्हैया कुमार के खिलाफ बोल के राजी नहीं ये लोग।
नहीं, वो रविंद्र रैना जी तो बैठे हुए हैं ना, तो उसे चिंता की करनी।
देखो बैठ तो सारे बैठे, रमन वाला जी भी बैठे हैं, फारूक जी भी बैठे हैं, रविंद्र रैना जी बैठने से क्या होगा? हिलो, कुर्सियां छोड़ो, उठो, हिलो, कुछ करो भैया, लोगों के हित के काम करो कुछ। अब इलेक्शन के टाइम आप काम करेंगे, वो लोगों को सब पता किस लिए किया, वोट खींचने के लिए किया। हमने कभी सेंट्रल गवर्नमेंट के खिलाफ नहीं बोला। क्यों नहीं बोला मैं आपको क्लियर करूंगा। आज से पहले जब प्रधानमंत्री मोदी जी नहीं थे सेंटर में, पाकिस्तान हमेशा डराता था हिंदुस्तान को, हम न्यूक्लियर छोड़ देंगे, हम न्यूक्लियर छोड़ देंगे, अगर हमें छेड़ा हम न्यूक्लियर छोड़ देंगे। मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक किया, छोड़ो न्यूक्लियर, क्यों नहीं छोड़ा? कांग्रेस हमेशा डरती रही कि कहीं सच में पाकिस्तान न्यूक्लियर ना छोड़ दे, लेकिन मोदी जी ने सर्जिकल स्ट्राइक किया, मोदी जी ने तीन सौ सत्तर को हटाया। और मैं क्लियर चीज़ कर रहा हूं कि तीन सौ सत्तर हटाना बहुत ज़रूरी था, आतंकवाद को रोकने के लिए तीन सौ सत्तर हटाना जरूरी था। और उस समय हर तबके ने जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का साथ दिया, सुनो, सबने सपोर्ट किया और टूटा।
लेकिन बाद में उम्मीदें क्या हुई?
उसके बाद क्या हुआ? क्या टूटने का फायदा हुआ? अगर रजौरी में डांगरी भी होता है, नरवाल में ब्लास्ट होते हैं, सिदरा में मिलिटेंट घुसते हैं, फिर क्या बेनिफिट हुआ है? तीन सौ सत्तर तोड़ने का क्या फायदा हुआ, जबकि हम सब ने समर्थन किया और टूटना चाहिए था।
हक लोगों के खाए जा रहे थे। कुछ दो फैमिलियाँ यहाँ पे कश्मीर की पार्टियों की, इन्होंने हक खा लिया लोगों के, इन्होंने पूरा जम्मू कश्मीर को लूट खाया है। तो ये ठीक हुआ, लेकिन उसके बाद ग्राउंड पे जो चीज़ें इंप्लीमेंट होनी चाहिए थी, प्रधानमंत्री मोदी जी आपको इंटरवीन करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि गवर्नर साहब भी सक्षम नहीं रहे हैं कि सिक्योरिटी को मेंटेन करने में या यहाँ पे टेररिज्म को ख़त्म करने में गवर्नर साहब भी असमर्थ रहे हैं, क्योंकि हमारे कश्मीरी पंडितों को कश्मीर में मारा जा रहा है, सेम नाइन्टीज़ के पैटर्न पे उनका मारा जा रहा है, लिस्टें बनाई जा रही हैं, रजौरी में I card check करके मारा जा रहा है।
नहीं, उस पर राहुल गांधी जी Bharat Jodo यात्रा तो कर रहे हैं।
किसको जोड़ो? मैं बोल रहा हूँ भारत तो जोड़ो, मैं इसके खिलाफ नहीं हूँ, जोड़ो ना। विरोधियों को लेके कैसे जोड़ोगे? जो तोड़ने की बात करेंगे उनको लेके आप भारत जोड़ोगे, मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये भी मीमीज में आएगा, ये भी कोई इंस्टाग्राम पे ऐसी मीमीज राहुल गांधी जी की बनेगी और कन्हैया कुमार जी की बनेगी कि एक तोड़ो की बात करता है, एक जोड़ो की बात करता है और दोनों भारत को जोड़ने की बात कर रहे हैं। हमें यात्रा से कोई मतलब नहीं है, वो यात्रा करें। हमारे जम्मू कश्मीर मंदिरों का शहर है, इधर कोई भी आता हम उसका welcome करते हैं, मेहमान है वो welcome करते हैं हम उनका, लेकिन देश विरोधी लोगों का कोई welcome नहीं है। देश विरोधी लोगों का जूतों का हार गले में डाल के लखनपुर से पार, बाकी स्टेट वालों को देख के मैं हैरान हूँ, यूपी, पंजाब और जितनी स्टेटों से ये यात्रा गुजरी है वहां पे कन्हैया कुमार जी को अपोज किसी ने नहीं किया। क्या हो गया भैया हम लोगों को, क्या हो गया हम लोगों को? पिछले दिनों एक बाबा जी पंडित धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर धाम, उनके मगर लग गए वो लोग। जो सनातन की बात करेगा उसके मगर ये लोग लग जाते हैं। एक ग्रुप है जो सनातन की बात करेगा उसके खिलाफ खड़े हो जाते हैं, दिखाओ जी मुझे बताओ भैया, पीर फकीर भी तो कान में फूक डाल के ठीक कर रहे हैं, जादू जंतर दे रहे हैं। क्रिश्चियनिटी में देखो आप, उधर जाके वो भी मंत्र शंत्र पढ़ के लोगों को ठीक कर रहे हैं, उन पे तो किसी ने सवाल खड़ा नहीं किया। लेकिन सनातन मुझे समझ नहीं आता कि सनातन की कोई बात करता उसको टारगेट डायरेक्ट कर देते। ये कौन सा ग्रुप आता है जी, हमें ये प्रूफ दे दो, आप कैसे ठीक करें। उनसे सवाल करने सबसे करें, फिर एक पार्टिकुलरली किसी कम्युनिटी को या किसी धर्म को टारगेट नहीं किया जा, जाना चाहिए। तो ये कम से कम ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी। हम भद्रों में बैठे हैं, हम भद्रकाशी के लिए बात करते हैं, कुछ लोगों को ये चुभता है ये भद्रकाशी क्यों बोलता है। भाई हिस्टोरिकल नाम है उसका भद्रकाशी, और बड़ी जल्दी ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स में डालना पड़ेगा। डीसी डोडा साहब को बड़ी जल्दी ऑफिशियल डालना पड़ेगा, इसके लिए भी हम उतरेंगे, हम फाइट करेंगे इसके लिए भी। तो इसमें गलत क्या है? हमने हमेशा से भाईचारे का सपोर्ट किया है, ये आप नहीं बोल सकते कि हमने भाईचारे का सपोर्ट, हमने हमेशा से भाईचारे का सपोर्ट किया। एक पक्का सनातनी, एक सच्चा सनातनी हर एक मजहब की इज्जत करता है, हर एक धर्म की इज्जत करता है। लेकिन एक सच्चा सनातनी जब उसके धर्म पे बात आए फिर हमें चुप नहीं बैठना है, क्योंकि धर्म युद्ध जो है राम जी ने भी लड़ा है, धर्म युद्ध अधर्म धर्म की लड़ाई जो है कृष्ण जी ने भी लड़ी है। तो धर्म पे अगर हमारे धर्म पे किसी प्रकार की कोई बात होती है तो हमें इस पे बात करनी है। बाकी भाईचारा बिल्कुल रहे, हम बिल्कुल भाईचारे के खिलाफ नहीं है, लेकिन जो लोग एंटी नेशनल बातें करेंगे, जो लोग देश को तोड़ने की बातें करेंगे, वो फिर हमारे मंदिरों के शहर में आएंगे और लोग उनसे जफियाँ मारेंगे, लोग उनके गले मिलेंगे कि शाबाश, जब अगली बार फिर नारेबाजी करोगे हिंदुस्तान तोड़ने की, हमें भी बुलाना, हम भी आपके साथ हैं। शर्म आनी चाहिए लोगों को, शर्म आनी चाहिए उन लोगों को जो इस तरह की, इन, इस तरह के लोगों के साथ मिलते हैं और इस तरह के लोगों की विचारधारा का समर्थन करते हैं।
आपको जो जनता देख रही है उसको अगर कोई आप मैसेज देना चाहेंगे, आप क्या देंगे?
आप क्या मैसेज देना भैया? सतवारी पहुंचने वाली यात्रा, आप क्या मैसेज देना? लखनपुर रोक देना था, सांबा कठुआ के लोग कहाँ थे? वहां तो उल्टा लाल सिंह जी वहां समर्थन करने गए, और जितने भी लोग इस यात्रा का समर्थन करने सब एंटी नेशनल है। जो कन्हैया कुमार की यात्रा को समर्थन कर रहे हैं तो एंटी नेशनल है तो और क्या है? मैं भी अगर खड़ा हो जाता हूँ कन्हैया कुमार के साथ, मैं भी एंटी नेशनल हूँ। और आप बोल रहे हो जी यात्रा अब सतवारी पहुंचने वाली, आप मुझे पूछ रहे हो जनता को क्या मैसेज देते हैं? जनता को यही मैसेज देता हूँ कि आइंदा से कोई भी इस तरह के लोग आपके जम्मू कश्मीर में घुसते हैं मंदिरों के शहर में, तो उनको डायरेक्ट अपोज करो और लखनपुर से पार करो। जम्मू कश्मीर देशभक्तों का है, यहाँ पे बलिदान लोगों ने दिए हैं, डोगरों ने बलिदान दिए हैं, डोडा किश्तवाड़ रामबन के लोगों ने बलिदान दिए हैं, और रजौरी डांगरी रिसेंटली बलिदान लोग दे रहे हैं। यहाँ पे ये नहीं चलेगा पाकिस्तान जिंदाबाद और देश तेरे टुकड़े होंगे तो अफजल हम शर्मिंदा हैं, गला पकड़ दिया जाएगा। यहाँ चंद्रभागा रीजन में घुस के दिखाना है, तुम एंटी नेशन लोगों फिर दिखाते हैं क्या होता है। और जम्मू के लोग क्यों चुप है मुझे इसमें नहीं पूछना, आप बेहतर ये जम्मू के लोग बता सकते हैं कि वो इस, क्यों चुप है इस यात्रा में। हमें यात्रा से लेना देना नहीं, इसको कभी भी गलत नहीं लेना कि डेमोक्रेसी में हर किसी का हक है, लेकिन एंटी नेशनल लोगों को जम्मू कश्मीर के लोगों को बर्दाश्त नहीं करना चाहिए।
तो आपने देखा जनता किस तरह मनोज पादा ने खुलेआम कहा कि जो एंटी नेशनल एलिमेंट है उनको लखनपुर से इस तरफ आने ही नहीं देना चाहिए था। आप इस पर अपनी क्या राय देते कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अभी के लिए दीजिए मुझे इजाजत, मैं shubham kotwal, जय हिंद।